वाहि गुरू सेब जी जांको हर रंग लागो इस जुग में सो कहियत है सूरा आतम जिने सगल वासतां के जांका सतगुर पूरा ठाकुर गाये आतम रंग शरनी पावन नाम तियावन सहज समावन संग रहाओ जन के चर्न वस है मेरे ही रहे संग पुनीता देही जन की तूर देहो किरपानिद नानक के सुख एही जुगो जुग अटल चवर शतर तख्त दे मालक गुर्ता गदी ते सुबाय मान सारे विश्व दी इकलावती आस सत संगियां दे मान सरोवर हाजर नाजर सत गुरू तानशरी गुरू गरंत सहब महाराज जी दी पावन पुट्र हजूरी विच बड़े ही अदबते सतकार सैथ एस महान आतम रस कथा कीरतन दरबार दी हाजरी पर रही गुरू की साजी नवाजी साद संगत वड़े पागावाले हाँ जो हर साल दी तरह बड़े ही प्यार सतकार सैथ गुरूमत समागमा विच हाजरी पर रहे हैं तिन दिन दे एस स्पैशल दीवान ने तिन समागम ने आज पहला दीवान है मेरे तो पहला बवती सतकार जोग पाईसाव जी ने आप जी नो सतकार दी पावन पुवित्र बाणी दा कीरतन सरवन करवाया है एक विदवान ने एक गुरंथ दे विच बड़ी कीमती गाल लिखी है ओ उदे विच तेन सस्यां दी गाल करदेयां लिखदा है कई दा पहला सस्या है जे में कीरतन असी सुने आए ते सुनदा गुरू गरंथ साब महाराज दी बाणी दे विच बाउत महातम है जदो असी बाबा नानक सहिव जी दी जप बाणी पढ़ दे हां जिथे हजूर ने मने दियां पावडियां उचारन कीतियां ते मनन तो पहला सुनन दी गाल ते जदो तुसी सिख इतियास जां गुरू काल वाल निगा मारोगे पाई लेना जीदा जीवन बदलिया लेने तो अंगद बने ओदे पिछे केवल ते केवल सुनन दी स्पिर्ट कम कर दी है के पिता पुर्खी बड़े लंबे समेतों आन मती ते मन मती थावाते जाके सीस चुकांदे सन पर अजे तक माननू सकून नहीं मिलिया जदो तान गुरू नानक सहब जी दे एक सिख पाई जोद जी पास हो आपने कना दे नाल गुरू की बानी दा शब्द सुनिया जेत सेवे है सोख पाई है सो साहिब सदा समालिया है जेत कीता पाई है आपना साका आल बुरी क्यों कालिया है ते एक दम पाई लेना पोछदा पुर्खा ए बचन कीदा पड़या है कि ते आस कीदा पाई जोद जी कें लगे मेरे गुरु नानक सहब दी बाणी है मिला सकता है ते पाई सहब कैं लगे ओ गुरु नानक सहब ऐस वेले करतारपुर सहब दी तरती ते सुभाई मानने जे मान मतनू शड के पाई लेना करतारपुर दे राप या उन्ने केवल ते केवल आपने कना दे नाल आपने सरवना दे नाल पंकती बाणी दी सुनी सी ये थी बसनी बाबा अमरदास जिनना दी उमर बाउत हो चुकी है कई साल ओगे ने ओना नू गंगा दे जान देयां इशनान कर देयां तीर्था दे जान देयां पर आज गुरु अंगद सावदी बेटी बीबी अमरो जो बाबा अमर दास दे सकेपती जे बाबा जसू जी नालवे आई होई है अमर तवेले बीबी अमरो उठी नाले दोद रिड़क दी पई है ते नाले तान गुरु नानक सहिब महराज सचे पादशादी बाणी पढ़ दी पई है करनी कागद मन मसवाणी बुरा पला दोए लेख पई जो जो किर्ट चलाए ते उंचली आई तो गुन नाही अंत हरे चित चेत सकी नहीं बावरिया हर बिसरत तेरे गुन गलेया सिरते हाथ राख के कैन लगे मेरी ये तीए इस शब्द की दे पड़े ने कई सालोगे ने बावे अमरदास नो गंगा दे जादेया साच जानी तेरी रसना तो इस शब्द सुनके जिन्ना सकून बावे अमरदास नो मिलेया जिन्दगी वेच आज तो पहला किते नीसी मिलेया ते बीबी अमरओ कैन लगीजिये बाणी गुरू नानक सहब दी मिला सक दीया बचिये ते बीबी अमरओ ने किया के पिता जी गुरू नानक सहब आज सरीर करके मजूद नहीं पर उना दी जगाते गुर्गदी दे उते मेरे पिता गुरू अंगद सहब खडूर सहब दी तरती पे बराज मानने जेकर मानमता नो शट के बाबा अमरदास तान गुरू अंगद सहब सचे पादशा महराज दी शर्नविच आए फिर बारा साल लगातार ब्यासातों जालटो के गुरू अंगद सहब जीदा इशनान कराके सेवा कीती ते जे बाबे अमरदास तों तीसरे पादशा गुरू अमरदास मने एदे पिछे भी पावना केवल ते केवल सुन दी ही काम कर दी पई है इस करके विदवान लिखदा पहला ससा है सुनना ते फेरो केंदा दुझे स्टेप ते आओ दूसरा है समझना सुनया जानदा है गुरू की बाणी नू सुनया जानदा है कीरतन नू ते समझया जानदा है गुरू की कथा राई जेने कीरतन नू गुरु के कीरतने प्यार ना लगांदे ने रागांदे अंदर साच जाने ओ उनना शब्दा दी विचार ते गुरु गरंथ साब दी बानी ते इतियास दी विचार करनी एह समझना हुन जेक ते एदा हुए के मनोख सारी उमर पहले स्टेप ते रवे पी सुनी जावे दुझे स्टेप ताक पहुंचन दा जतन ना करे जो सुनिया उननू समझे न ते कई वार फिर विदवान लेख देने पहला ससा केवल ते केवल कान रासता कही सीमत रह जानदा है एस करके सुनना वी जरूरी ते सुनतों बाद समझना वी जरूरी समझा जानदा गुरू की कथा राई ताई गुरू अरजन साब ने सुखमनी साब दे अंदर लिखेया सब ते उतमहर की कथा नाम सुनत दर्द दो खला था फेर वो विदवान लिख दै कहिंदा जदों सोन भी लिया जदों दुज्या ससा समझ भी लिया फिर तीसरा ससा है समाज आना के जो गुरू नानक दे कारवेच आके सुनेया जो समझेया उन्हों आपनी प्रेक्टिकल लाइफ दे अंदर आपनी निजी जिंदगी दे अंदर तार्न करना जिननों मेरे गुरू नानक सहब दाते ने लिखिया सुनेया मन्या मन कीता पाओ अंतर गात तीर थमाल नाओ ते जिनना ने फिर एस विचार नों आपने जीवन ते लागू कीता ओ गुरू दे करवेच सतकारे गए उननों किसे ने पाई साब किया किसे ने संत किया किसे ने ब्रम ग्यानी किया किसे ने गुर्मक किया किसे ने गुर्सिक किया इस सारे लकब उन वास्ते जुड़े जिनना ने गुरु नानक दे करवेचा के सुनयावी समझयावी ते उन्हों आपनी जिंदगी दे अंदर वी तार्न कीता खैर माराज सचे पाधिशा ने किरपा कीती है के आपां बड़ी एकता प्यार ते इतफाक नाल गुरु दी गोद वेचे जुड़के बैठे है आज दा दिन सिख इतियास दे अंदर बहुत हिस्टोरीकल दिन है आज दे दिन जदों असी अरदास हर रोज गुरु गरंत सावदे चरना अंदर कर दे है ते गुरु का अरदासिया एक पंक्ती पड़दा है जिनना सिंगा सिंगनिया तरम हेत सीस दे बांद बांद कटाए खोपरिया लुहाईया चर्खिया ते चड़े तान आरया ना चिरवाए ते एदे तों अगे एक पंक्ती आउँ दिया जी गुर्दवारियां दी सेवा ली कुर्बानिगा कीतिया कि गुर्दवारियां दी सेवा संभाल वास्ते वी सिखानू कुर्बानिगा करने पईया ते आजदा देन जदों एतियास ते अंदर पड़ोगे ते तो आडे सामने एक गाल आवेगी के हाँ दाता वाक्याई तेरे गुर्ता मादी इज़त आबरूनू सुरखेत रखन वासते तेरे बजुर्गाने तेरे एस गुरु कारदे लालाने एठे इनिया कुरुबानिया कीतिया ते फेर के ते पंथ दे हाथ वेच गुर्ता मादा परबंद आया मेरे कैन तो पाव आज दे इत्यासक देन दे उते दो साके वापरेन एक ते 21 फरवरी सन 1921 ननकाना साब दा साका ते दूसरा 21 फरवरी 1924 जेडा ननकाना साब दे साके तो तेन साल बाद जाके गुजरिया ओसी गांग सर जैतो दा मोर्चा जी दे वेच डेड़ सो सिखानू अंग्रेज सरकार नी गोलिगाना पोन दे था और ननकाना साब दा साका जी दे वेच लाग पाग दोसो सिख जिननानू जिन्दा पकड़के पठिगाच सिटके और ओथे बड़े बड़े जिड़े टोके सन उना नाल जिन्दा वड़के कतल करके बड़े सक्त तसिये दे के जांडनाल पुठे अलमका के उपर मिटी दा तेल सिटके शिहीद कीता गया पाव के आजदे देन सरदार लश्मन सिंग तारो वाली पाई दलीप सिंग पाई वरियाम सिंग एत आदक दोसो सिंगादा शिदी दियाड़ा है जिननू साका ननकाना साब करके सिख तर्म वेच जाद कीता जांदा है एस करके मैं चोना जिननाक समा में नो तुसी बक्षिश कीता है मैं आपने समय वेच केवल ते केवल एस ते आसली विचार तो अडेना सांजी कर सका गुरू की साथ संगत ननकाना साब दा पहला ना है राय पोहेदी तलवंडी एदा ना ननकाना साब ओधन पया जिदन मेरे गुरू नानक सहिब सचे पादशा ने एस तरती दे उते आगमल लेके जनम लेके एस पवितर तरती नो पाग लाए वैसे गुरू नानक सहिब सचे पादशा जिनना दे पिता दा ना बाबा मैता कालू ते बाबा मैता कालू जी दा पूरे वल्ड द वेच एक कोई गुर्दवारा है ओ डिस्टिक तरन तारन पंजाब दी तरती ते आए जेस पेंड़दा ना है पठे वेंड़पोर ते आज कल एनू देरा साब करके भी आपने तरमदे अंदर जाने आ जानदा है ओ ते बाबा मैता कालू जी दा जनम होया जदो तुसी गुरू गरंथ साब दी बाणी नू पढ़ोगे ते बाणी दे अंदर हजूर ने एक शब्द केया है सानू सारे अनू वो जबानी कंठ है जदो असी प्यार दे वेच पेजिके पढ़ देया के सात अरती पई हरियावली जिते मेरा सात गुर बैठा आए से जन्त पए हरियावले जिन्नी मेरा सात गुर देखे आ जाए एदे तु अगे एक पंग्ती आउंदी है तान तान पिता तान तान कोल तान तान सो जननी जिन गुरू जन्याम आए ते अगली पंग्तीच हजूर केंदे तान तान गुरू जिन नाम अरद या आप तर्या जिन्नी डिठा तिन्ना लए शडाए हुन ए नुक्ता बड़ा विचारन वाला है एदे चे जिथे गुरू दी मानू जननी नू तान क्या जिथे गुरू नू खोद नू तान क्या जिथे गुरू दा आगमन वया ओस तर्ती नू तान क्या गुरू दे दर्शन करनवाले सिखानू तान क्या ओथे सबतों पहला किन नू तान क्या ओग्या गुरू दे पितानू पितान तान पिता मावी बाद अंदर साच जानेओ ओथे कोल भी बाद अंदर गुरु दे सिख भी बाद वेच सब तों पहला गुरु दे पिता नुतान करके सन्माने आ गया होन जदों तुसी गुरु गरंथ साब दी बाणी पड़ोगे ते हजूर दी बाणी वेच तेन गुरु साब ने जिनना दे पिता गुरु नहीं सन्माने दोबारा शब्द रपीट कर लगाँ जी गौर दे के सुनेओं तेन गुरु साब जिनना दे पिता गुरु नहीं सन्माना दा जिकर पटाने गुरू की बाणी वेच कीता जदो तुसी बाणी नू पढ़ोगे हजूर केंदे गुर जगत फिरन शी अंगरो राज जोग लेना करे के बाबे फेरू दे शेर पुतर गुरू अंगद साब ने एस संसार ते आके राज भी मानिया ते जोग भी मानिया एदे तु बाद अगे गुरू अमर्दास सचे पाधशा जिनना दे पिता दा नासी बाबा तेज पान उनना दा नावी गुरू गरंथ साब दी बाणी अंदर आया जदो तुसी पढ़ देओ पलो पर सेद तेजो तनो जस जगत्र पर शायो के बाबे तेज पान दे पुत्र गुरू अमर्दास दा जस दुनिया दे उते कमाल तरीके नल पर गटोया हुन अगे गुरू राम्दास सेब जिनना दे पिता दा ना है बाबा हर्दास जी हुन बाबा हरदास गुरू ने बाबा तेजपान गुरू ने बाबा फेरू गुरू ने पर इनादा ना गुरू गरंथ साब वेच लिखेया और असी पढ़ देया कब कल ठकर हरदास तने गुर राम दास सर अपार परे मैं इच शब्द तांव रतेया सी ना गुरू राम दास जी दा वी बाणी अंदर आया पर गुरू राम दास एक गुरू दे पिताने इस करके मैं उना नू शटके केवल ते केवल उना तेन गुरू दे पितावा दा जिकर कीता है जेडे आप गुरू ने इसी पर हजूर सचे पादशादी बाणी वेचोना दा नाम ही आउधा है एठी बासनी आज जैसी बड़े मान दे नाल कहीने है के जित्थे जित्थे बाबे नानक दा सिख वासदा है दुनिया दे कोने कोने जित्वानू ओथे लंगर भी मिलनगे उठे दया भी मिलेगी ते साच जानेओं जेडे वीर बाबे नानक ने सचा सउगदा करके खर्च कीते सन ओ वीर बाबा मैता कल्यान दास दी कमाई सी ओ कमाई गुरू नानक सहब दी नहीं सी एक एन दे नाल एनी पे असी गुरू साब नो शुटे आ रहे है खर्ची गुरू नानक सहब ने कमाई गुरू नानक सहब सचे पादशान ने खर्च कीती पर साच जानेओं एक कमाई गुरू नानक सहब दे पिता बाबा मैता कालू दी इमान दारी दी कमाई सी मैं इमान दारी शब्द ताँ वरते है के देखो गुरु नानक सहिब दे अंदर एदा दी जुर्द सी ओ एदा दे महान इनकलाबी रैबर सन के ओ मलक पागो नू कह सकते ने तेरी कमाई बेई मानी दी या नानक सविकार नी करेगा गुरु नानक सहिब बाबर नू खड़के कह सकते ने बाबर तू बाबर नहीं तू जाबर है सच जाने हो जे के ते गुरु नानक सहिब दे पिता दी कमाई इमान दारी दी ना हुं दी ते बाबा नानक सहिब कदे भी वीर पई ये लेके पुखे साथ हुआ नू लंगर नाशिकाँ दी ओ कमाई इमान दारी दी सी ते आजवी दुनिया दे कौने कौने वेच जिते बाबे नानक दे सिख बैठे ने तो अनुव थे दया नजर आवेगी ते तर्म नजर आवेगा अब पिछले समय चे तुसी देखया पड़े लिखे सजण गुरू की संगत वेच बैठे हो जदो बोधी मुसल्माना ने रुहिंगिया मुसल्माना दे उते जुल्म कीते बर्मादी तर्ती दे उते हुन दो कौमा आपस वेच लड़ दिया पहिंगा ने और बोधिया ने रहिंगिया मुसल्माना दे बच्चे तक करो बार कड़ के शड़कांते लायां दे उन्हानों करो बेकर कर देता दो कॉमा आपस विच लड़ दियां पहियांने पर बाबे नानक दे सिख बर्मादी तरती ते जाके लंगर लाके दुन्यानों दासदे पहे ने के देया किनू केंदे ने ते तर्मनों नबोना किनों कहीं दे हन खालसा एडवाले वीरा ने बहुत सेवा कीती जी बर्मा दी तरती ते पच्ची हजार सिख ओथे पच्ची हजार लोकां दा लंगर हर रोज एक गुरू के सिख तियार करके लोड़ वंदा दे मूँ बिच पौँ दे रहे मैं कली खालसा एड़ दी गाल नहीं करदा साच जाने हो अक कश्मीर दी तरती ते पिछले समय बहुत वड़े वड़े फलड़ आए हड़ आए हुन ओथे सेख बहुत काट रही देने नबे परसंट अबादी मुसल्मान प्रामादी है पर साच जाने हो सेख ज़दों समाज दे अंदर दया करदा है दान पून करदा है ओ कदे नहीं देख दा के किसे दा तर्म की है मजब की है ओ तर्मती जाता पाता दे वितकरे तो उपर उठके हारे कनू ही अपने कलावे विच लेंदा है एही कारण है के गुरू रामदास सहब दे लंगर विचों शिरी अमर्त सरसाब दी तर्तीतों ओथे एक लख बंदे दा लंगर हार रोज पाक के तियार होके ते जेस वाई जाज था नी किश्मीर दी तर्तीते पौँचदा रहा ओस वाई जाज दा खर्चा ताक गुरू नानक दे सिखाने आपनी जेब विचों कीता गुरू की गोलक विचों कीता क्यों कीता जी? क्योंके सिख आपनी आखान दे सामने कदे जुलम उन्दा ताक ही नी सकदा एते साधे सिदात दे अंदर है एते साधे जेन दे अंदर है खैर में आपने विचे दे उते वापसोना चावना जी जदों अंग्रेज आए एस हिंदस्तान दी तर्ती दे उते उन्ना ने देखिया के असी केड़ी प्लैनिंग है जी दे नाल एस पार्त नू लंबा समा गुलाम रख सकने उन्ना ने सर्वे कीता ते सर्वे करके गुबतर पोटा इंगलैंड दी तर्ती ते पे जिया के सानू हिंदस्तान चरैन वाली किसे कौम तों खतरा नहीं बलके एक कौम नू शटके उन्ना ने पुछया केड़ी कौम केन लगे जी गुरू नानक सहिब दे सिख अग्वो फिर सवाल आया के एं सिख इन्ने मार्शल केवे ने एं सिख इन्ने जज़बे वारे केवे ने लडाके केवे ने ते अग्वो पता लगा जी जुलू मुद्दा बाबे नानक दे सिख अखा नालनी तक सक दे ए सारे चंगे वचार इनानो ओना दे गुर्दवारियां दे विचों ही मिल दे हन असी बड़े प्यार नल बाबा नानक सहिब दी एक पंक्ती पड़ दे हन मेरे हजूर दे बोलने पांडा हच्छा सोए जोतिस पाव सी पांडा अत्म लेंड तोता हच्छा ना होए सी हजूर कहीं देने साठे हिर्दे रूपी बरतन लिबडे पैने एदेच काम करोद लोब मो हंकार बैठा है चुगली निंदिया इर्खा अफगन ने ते किसे ने सवाल कीता बाबा जी इनना आपने बरतनानों साफ के में कर सक देया असी आपने माननों के में साफ कर सक देया ते हजूर ने अगली पंक्ती वेच किया गुरू दुआरे होए सोजी पाए सी एद दुआरे तोए हच्छा होए सी अधा मतलब। के गुर्दवारे चू आके इसोज़ी मिल दी है। गुर्दवारे चू आके जीमन ज्यून दा तरीका मिल दा है। अंग्रेजा ने क्या जे सिleness्छानू अनर्जी गुर्दवारियां चू मिल दी है। ते जाओ बाकी तर्मा वास्ते ते कोई होर विदान पर इना दे वास्ते एक नवा विदान लागू की ता ओ की सी इना ने गुरू की साथ संगत ओ महंत गुर्दवारियां दे उते काबज की ते जिदना दा सिदा सबंद अंग्रेज सरकार दे नाल जोड़दा सी क्योंके पहला महंत चोण दी सी गुरू की संगत पर होन जदों अंग्रेज एस हिंदस्तान दी तर्ती ते आके गुलाम बना लिया इन दोस्तानिया नो उना ने सिखा दे गुर्दवारियां दा परबंद सिद्धे तार ते आपने हथा वेच लेलिया उना क्या आजतों बाद संगत नहीं आजतों बाद मंत जेड़े ने इना दी चोण अंग्रेज सरकार करेगी गुरू की साथ संगत मैं एक बेंती होर करदा जावां तुसी जदों इतियास नो पड़ोगे ए जरूरी नहीं के सारे महंत बेईमान सन सारे महंत प्रिष्ट सन कुछ ओवी सन चंगे इखलाक वाले जिनना दा जीवन मियार बहुत उच्छा सी माराजा रंजीत सिंग दे वेले दी एक कटना आउंदी है वैसे महंत शब्द मारा नहीं ए वक्री गाल है के आज भी तुसी देख देओ कई ऐसे शब्द ने तुआ ड़े इतियास दे अंदर जेडे शुरू आत दे अंदर बड़े सोने शब्द सन पर हौली हौली उनना श मसांद शब्द बड़ा वदिया मसांद मसलत तों बनिया हौया शब्द मसलत दा अर्थ सी तख्त पाव के मसांद बहुत उच्छे सुचे किरदार वाले नू किया जानदा सी पर जदों हौली हौली एस प्रथा दे अंदर गिरावट आई ते अज जेडा मनोख तरमदे ना ते ठगिया मारे लोका नू घुमरा करे ताके तवीत तरमदे ना ते दवे जाल करकर के दवे ते असी के नया फलाना बंदा मसांद बन के गुर्द वर इच बैठ गया है हालांके शब्द वदिया सी एदाई महंत शब्द माड़ा नहीं गरबानी दे अंदर जब्द आया परगटे गुपाल माथे महंत ते मैं जिकर कर रहा सी असल दे अंदर सारे एकोजे नहीं सन एक गुरू कर दे महंत दा जिकर मैं तो आडे नाल जरूर करना चोना माराजा रंजीत सिंग जा रहा सन ननकाना साब दे नेडे एक गुर्दवारा सी ओठों दी सिवा एक बड़े उचे सुचे इखलाक वारा महंत करदा सी उन्हें सवेरे शाम नेतनेम करना ते नाल गुरू गरंथ साब दे चरनाच दो में समें अरदास बेंती करनी आज माराजा रंजीत सिंग जा रहा है जमराओ दा किला फटे करनवास दे ते उन्हें एस महंत नू क्या केंदा सिख राज दे माराजे दी अरदास गुरू गरंथ साब दे चरनाच कर दे हो के जे मैं जमराओ दा किला फटे करनवा हजूर सचे पाधशा महराज दे उस सिख ने उस महंत ने माराजा रंजीत सिंग दे कैन ते गुरू गरंथ साब दे चरनाच अरदास की थी उन वेखो माराजे ने जमराओद दा किला फते कर लिया आपने साथी सिंगा दी मदद दे नाल ते जदों जेत के वापस आ रहा सी उस से गुर्दवारे विच आके उनने अपना कोडा रोकिया ते गुरू कर दे महंत नो अवाज मारके कैन लगा कहिंदा पाई साब अरदास तुसी कीती सी अज जमराओद दा किला माराजा रंजीत सिंग ने फते कर लिया ते मैं चवना तुसी मंगो तुसी जो मंगोगे माराजा रंजीत सिंग अज राजा है जो काओगे मैं ओहुई तो आड़े अगे टेर ला दियाँगा हुन ओदा जीवन वेखे हो लालची नहीं सी उनने एक गाल की कहिंदा माराजा ते इनू आपने उते गरूर हो गया हंकार हो गया है साच जानी जिदन एस कार्थानी लंगया सी ते तु पखारी बन के गया साँ आप चोक के गया साँ ते आज तु राजा किदर दा हो गया ए साच जानी जे तु ओदो पखारी सी ते सारी उमर पखारी बन के रहना चाहिदा है तू दाता के में बन गया ओदा जीवन सी आम कोई उन्दाते हो कहीं दा लियाओ जी मिन्नो आचीज चाहिदी है मिन्नो आइना पैसा चाहिदा है एमें सिर्फ एके कटना दा जिकर कीता है खैर एदे तू अगे आओ बाबा साब सिंग बेदी साथी कौम एक संत माँ पुर खोईन इना ने माराजा रंजीत सिंग नो जदो राज गदी ते बैठा ते ओदों सारी मर्यादा नबाई ते अज माराजा रंजीत सिंग कोल बाबा सहिब सिंग बेदी गए उना ने एक शब्द क्या कहन लगे माराजा जी सच जानियों राज तो अड़ा आगया तुसी माराजें भी बनगे पर होवे सिखादा माराजा ते बाबे नानक दे जनम अस्थान ननकाना साब दी तरती जिठे पुजारी कोल गुरु कर दे गरंथी कोल इनिक माया भी नहीं के ओ माया ले आके ते ओ छे क्यों खरीद सके ते ओ दे नल दीवा बाल सके जोत जगा सके गुरु की साथ संगत माराजा रंजीत सिंग बाबा सहिभ सिंग बेदी नू अपना कोड़ा देने ते नाल एक शब्द कें देने केन लगे बाबा जी मेरा कोड़ा ले जाओ शाम तक स्वेर तो लेकि शाम तक जिछे जिछे वी एक कोड़ा फिर आवे पार्त दी तरती ते ओ सारी जमीन मैं गुरु नानक सहिभ सचे पादशादे ना दे उते ला दे आंगा एद नहीं हो या बाबा सहिभ सिंग बेदी जिछों जिछों तक गए ए सारी जमीन माराजा रंजीत सिंग ने गुरु नानक सहिभ सचे पादशादे ना दे उते ला दे ती ते मैं बेंती कीती गुरु की साध संगत असल दे अंदर तान गुरु नानक सहिभ महराज दा जेस तरती ते आगमन होया एदा नान ननकाना साब के में पया पहला है राए पोए दी तलवंडी सी राए पोए कौन सी है राए बलार जेडा गुरु नानक सहब दा सिख होया है राए बलार दे पिता दाना राए पोए सी ते ओदे ना ते ही तलवंडी पेंट वसिया होया सी ते उठे फिर जदो उन्हों पता लगा के मेरे पिता ने मेरे पिता राए पो इने लोकांदा लव पी के खून चूस के इमानदारी नाल नहीं बे इमानी दी कमाई करके सारी जमीन हड़पी है उन्हें एक गल कैसी कैन लगा बाबा कालू मैं सारी जमीन तेरे पुत्र दे ना दे करनी चाँ न आज तों बाद इनू राए पो एदी तलवंडी नहीं इनू आज तों बाद ननकाना साब क्या जावे हो सकदा पी साठे बुजुरगां दे कीते हो ए गुना किते ना किते माफ हो जान एदा मतलब ए नहीं कि उसारी जमीन दे मालक गुरू नानक से बन गए वैसे ते गुरू साब मालक ने खुद करतार ने पर नाननकाना साब पाके ते लोकानू बहुत वड़े पदर दे उते जमीन देती पी तुसी खेती बाड़ी करो एदे नाल आपना ते आपने परवार दा पेट बालू खेर मैं बेंती कर रहा सी के कुझ इतियासक अस्थान जिनना दा परबंध अंग्रेज सरकार ने मंता दे हवाले की ता एदे वेच ननकाना साब भी एक एदे वेच तर्न तार्न सहीब गुरू अरजन साब दा दरबार भी एक और एदे वेच गुरू की साध संगत हर मंदर साब साचखाड शिरीर मंदर साब भी एक ते होर बहुत सारे गुर्दवारे जेने महंत सिदे अंग्रेज सरकार दे कंट्रॉल दे थले काम करन लग पए पर मैं बेंती करां नाल दी नाले बहुत वड़े पदर ते प्रिष्ट होगे बें मानिगा करन लग पए तरन तारन दी कटनादा जिकर जदों तुसी इतियास दे अंदर पड़ोगे एथों तक के स्रोबर दी परकर्मा वेच महंत खुले आम नशा कर दे वेखे जांदे सन जदों किसे बव बेटी ने नमशकार करन गुर्दवारे होना ते उना दे नाल किसे ना किसे तरीके नाल गल्द हरकतां करने गा और एथों तक के जदों ओस समें दे साड़े बजुर्ग अकाली सरदार संत सिंग जी जेड़े तरं तारन पेंट दे ओएने शैर दे ओएने उना ने एक वार तरं तारन मस्या वाले दिन परकर्मा दे अंदर एक सपीज कीती सी जी दे वेच उना ने क्या के खालसाजी अमर्त शकीए गुरु वाले बढ़िए ते गुरु दी मर्यादा नाल जुड़िए बसोदा गना इना कसी के उनने ओथे अमर्त दी गाल कीती गुरु नानक दे कार दी बानी दी गाल कीती फिर जदों दो चार दिना बाद उसे बा मा पुर्ख पाई संत सिंग दा आठ साल दा बेटा ते तेरा साल दी बच्ची खेड़ दे खेड़ दे तरंतार नाए ते इना महंताने बदमाशा दी शाय दे नाल गुरु की साध संगत उस गुरु कार दे प्रेमी दे आठ साल दे बच्चे जिदा कसूर की सी उनने सिर्फ एग गाल की सी के सानु अमर्त शाके गुरु बाले बानना चाइड़ इना मंताने तूमता लाईंगा over दा दा है ते असी इना गुर्दवारियां चिव गुरु नानक दी गाल नु दूर करना चाहुँँ इना ने आठ साल दे बच्चे दे गाल वेच एक वड़े पत्थर दा टुकडा बान के तरन तारन सहीव दे स्रोवर वेच सिट देता एस बच्चे दी पैन कोल खडी तेरा साल दी उमर उन्हें बड़ा जतन कीता मिरा वीर बार आवे पर साच जानेओं एथों तक महंता ने जुल्म कीते के ओस बच्ची दा भी कतल होया और ओस बच्चे नुमी पाई संत सिंग दे बच्चे नुमी ओथे मार दिता गया स्रोवर दे अंदर डोब के एदे तो बाद संत सिंग दी कारवाली श्री अकाल तख्त साबते गई ओथे सरदार करतार सिंग चबर जेड़े ओस वेले कौम दी अगवाई कर दे सन ते नाल गुरु की साध संगत कुछ होर गुरु कारदे सिख बैठे ने सपीच चाल रही है ते पाई संत सिंग दी तरम पतनी कैन लगी जाके कैन लगी ओ सिखो तुसी शुरू तो लेके आज तक लोका दिया तिया पैणा नू बचाँ दे आयो अज मैं दुपागन तवाडे कोल आके भेंती कर दियां मैं संत सिंग दी तरम पतनी यां मेरे बच्चे आठ साल दे बच्चे ते ते तेरा साल दी बेटी नू महंता ने स तरोबर वेच सेट के मार देता है साच जाने हो जदू ए शब्दों ना सिखानू पता लगे ते पाई हजारा सिंग ते पाई हुकम सिंग दी अगवाई वेच से खाए गुरू अरजन साब सचे पादशा दे कारदा परबंद लेन वास दी जदू ए आए न एना ने एक दास कीती गुरू अरजन साब सचे पादशा तो आनू शांती दा सोमा क्या जान दा है तुसी जबर दा मुकाबला सबर नाल तती तवी ते बैके कीता अज यसी बाबे नानक दे सिख शांती रखके अरदास करन वास दे आए हैं के किरपा करीं कौम दा खेड़ा इना प्रि पाई हजारा सिंग शिहीद होंदे ने साच जाने हो उना दा अंतम संसकार होंदा है ते उदे तो बाद उना दी मां ओस संसकार दे विच आके शामल होंदी है उन मां आई मां दे सामने बच्चा शिहीद होया पे आई उदा अंतम संसकार होंदा है मां रोई नहीं मां ने आ परजिन साब सचे पादशा तेरे कारणू एना महंता ने अपवित्र कीता है मेरे पुत्तर ने आपना खून डोल के तेरे कारदी अजादी चापना जोगदान पाया है साच जानी मैं शीद पुत्तर नो आपनी कोखतों जनम देके अज सुबागी मां बन गई हाँ ए उना दी मां दी अरदास ही गुरू की साध संगत एदेतों बाद सिख्छानो जोशाया उना ने महंतानो ओस वेड़े ओस गुरू कार्चयों लंबे करके ते तरं तरं सहेवदा परबांद सब तूं पहिलना आपने हाथ वेचलिया हून एदेतों बाद सिख्छा ने एक जतन कीता ओ नो तोड़या जा रहे है तोड़या विखो किस तरीके ना गया ठारांसो बतर दे अंदर एक दल्त सेख परवार समेत परवार ओ इनसान गुर्दवरा साब हर मंदर साब आया के मेरी कड़ा पर शादी देग परवान कीती जावे पर अगले पासियों अंग्रेज सरकार ने मंत नो शाय देती सी के दल्ता नो इना सिखा दे नालों तोड़ देओ बाबा नानक दल्ता दे हाक वेच बोल दा रहा बाबा नानक गरीबा दे हाक वेच बोल दा रहा एस करके एना होवे जे ए गरीब लोग जिनना नो उच जाती दे लोग शुदर कहीं दे सन जे ए दुबार गुरु नानक दे कारनल जुड जावे ते इना दी गिंटी वाद जावेगे इस करके इना दी देग गुर्दवारेच परवान नी होएगे सच जाने हो जदों ओ बार आए हर मंदर साब दो ओछे उना नू एक इसाई पादरी मिलिया ते इसाई पादरी कैन लगा कहिंदा वेखो तुसी सेखो है दल्त सेखो इसे करके मंता ने हर मंदर साब देवेच तो आड़ी देग परवान नी कीती जाओ आज तो बाद मेरे ना इसाई बन जाओ मैं तो आनू हर मंदर साब देग जाओंगा ए परवार क्रिश्चन बनेया इसाई बनेया ते दबारा फेर हर मंदर साब दे अंदर आए इना नू आज परशादी परवान नी होया बालके मंता ने अंग्रेज सरकार दी शैय ते स्रोपा भी दिता ना लिना दी कड़ा परशादी देग भी परवान होई इसाई प्लैनग सी के इना लोकानू गुर्दवारया ना लों के में तोड़या जावे कली एक कट्ना नी एदरा दिगा कई कट्ना starring गुरु करा दे अंदर वापरिया अखीर सिखाने प्लैनिंग की ती ते वाक वाक तेन जथे बना के एनाने क्या सी ननकाना साब दा महंत नरैनू जेड़ा मन आईया कर रहे है जेड़ा ओस तरती नू अपवित्र कर रहे है जेस तरती ते किसे समें तान गुरु नानक सहब ते पाई मरदाने दी रबाब दी तार गूँजदी सी जेड़े किते बाबे नानक दी बाणी गूँजदी सी आज ओस नरैनू मनतने ओथे वेशवा दे अखाडे लाल आके गुरु की साध संगत ननकाना साब नू अपवित्र कर रंदा जतन कीता आज जदों सेखोस तरती दे ओथे जथे लेके पहुँचे ते साच जानेओं एक जचे दी अगवाई कर रहा पाई करतार सिंग चबर ते एक जचे दी अगवाई कर रहा पाई लशमन सिंग तारो वाली लशमन सिंग तारो वाली दे नाल लाग पाग दोसो सिंग है जी दे वेच कोज बीबिगाने ते एक छोटी जी उमर दा बचा जी दा ना इतियास दे वेच दरबारा सिंग करके आया है एक दरबारा सिंग सरदार केर सिंग दा सु पुत्र सी मैं बेंती करा गुरू की साथ संगत एक अंग्रेज होया जी मिस्टर रिचड उन्ने एक मैगजीन दे अंदर स्टोरी लिखी ओस अंग्रेज ने ओ केंदा एक वार मैं ते मेरे नाल केर सिंग जी डा ब्रिटिश गॉर्मेंट दे अंदर ओ दो नौकरी करदा सी जी दा पुत्र दरबारा सिंग शोटी उमर वेच ननकाना साथ दे साकेच शीद होया ओ अंग्रेज लिखदा है केंदा मेरे कोल बदूक ते सरदार केर सिंग दे कोल दरबारा सिंग दे पिता कोल बर्शा केंदे रस्ते वेच जा रहे सी ते सामने शेर आ गया ओ जदो शेर आया ना ते केर सिंग कोल बर्शा ते ओ तरती ते खड़ा है ते जी दे कोल जिस अंग्रेज दे कोल बदूक है ना ओ रोख दे उते चड़के बैठ गया ते उन्हें आवाज देती, कहिंदा केर सिंग जी, तुसे भी रोखोते आके चड़ जाओ, नहीं ते शेर आवेगा, ते तो आड़ा कतल हो जावेगा, केर सिंग ने उथे एक शब्द वरतिया, यह मैं आपने कोड़ों नहीं कह रहे है, अंग्रेज दी सेटेटमेंट है, उन्हे एक मैगजिन वेच लिखिया, ओस हमें, कहन लगा, मिन्हों सरदार केर सिंग कहन लगा, कहिंदा ओदर एक शेर है, ते एदर सामने शेर दे, दो शेर खड़े ने, ते ओँ अंग्रेज मिस्टर कहन लगा, कहिंदा केर सिंग जी, दो शेर के में, हुन केर शब्द जिड़ा संस्कृित दा, ते शेर नो संस्क्रित दे विच केर कया जान दा है, एदा मतलब केर दा अरथऊ शेर, ते सिंग दा अरथऊ शेर, ओध सरदार केर सिंग कहन लगा, ओस अंग्रेज नो, कहिंदा एक शेर ना, पाव केर ना, मेरे माँ बाप ने रखिया, ते दूजज शेर मेरा कलगियां वाले पाधशा तान गुरु गुबिंद सिंग माराज ने रखिया इस करके शेर वेख के मैं कबरा के में सकना ओ अंग्रेज ने लिखिया है कहिंदा जीदे कोल बदूग सी और रोखते चड़ गया ते सरदार केर सिंग कोल बर्शा सी उने बर्शे नल शेर दा कतल करके उसे शेर नो मार मुकाया बड़ा बादर सी सरदार केर सिंग एदा बच्चा दरबारा सिंग उमर बड़ी शोटी ते माँ दा साया सिरते नहीं जदो चलिया लिख्मन सिंग ता रो आली दा जथा केर सिंग भी जथे शामल हो या ते आपने निके जे बच्चे नो कैन लगा पुत्रा तू साठे जथे वेच नहीं जावेंगा ते ए बच्चा बाप दिगा लता नाल चिंबड गया कैन लगा पिता जी दसो में नो अमर्त शकाया के नहीं केर सिंग कैन लगा तू अमर्त शकाया है ते कैन लगा पिता जी जदों अमर्त शकाया सी वासी कितों दे बन देया ते पिता कैन लगा नादपुर साब दे साड़ा पिता कौन ते पिता केर सिंग बचे नो कैन लगा गुरू गबेंद सिंग साधी माँ कौन ते पिता कैन लगगा बचिया माँ सैब कौर साधे प्रहा कौन ते पिता ने क्या बाबा जोरावार सिंग ते बाबा फते सिंग अज दरबारा सिंग कैन लगगा पिता जी कि डी हरा नी दी गल नाले ते बाबा जोरावार सिंग फते सिंग मेरे प्राव बन गी अमरति शकनतों बाद उना दा तियास सानू तुसी सुनाया के केवे निक्या जिंदा ने वड़े साके कीते उना नू सरांद दिगा दिवारा विच चिनके शीद कीता जे मेरे प्राव शोटी उमर विच शीदिगा दे सकते ने ममी गुरू गुबेंद सिंग दा पुतरा मैं तो आडे नाल जथे च गयो नी जा सकता इतियास कहीं दा ओ बच्चा तुरेया बाप ने वास्ता पाया पुतरा साथे बारा को दा पेंडा तेनू चलना पवेगा हो सकता रस्ते च पीली पानी मना मिले पर गुरू की साथ संगत ओ बच्चा नाल गया किना जजबा होएगा जदो ननकाना साब दे नेडे पाई लश्मन सिंग तारो आलिदा जथा पुँचिया ओदे च दो बीबिगा सी ते आपनी जेब दे विच्चों इना सिखाने बारा रपएए काड़के उनना पैना दे हाथते रखके किया पैनो तुसी वापस चले गए जाओ वापस एस करके जाना है कि जदो तवाड़े प्राननकाना साब दी तरती ते जाके शीद हो गए तुसी एना बारां रपईयां दे नाल साड़े शीदों उनतों बाद साड़े वास्ते श्री अखांट पाट सहिव राम करा देओ वेखो किड़ा वड़ा जजबा होएगा बंदे नू पता होएगा कि मैं जिस रस्ते ते जा रहे हैं मैं मर जावाँगा वापस नहीं आवाँगा एवे नी गुरू की बाणी विच लिखिया जाओ तो प्रेम खेलन का चाओ सेर तरतली गली मेरी आओ एड़ा वड़ा जजबा लेके लश्मन सेंग तारो वाली दा जथा ननकाना साब दी तरती नू कूच कीता है हुन करतार सिंग चबर नू पता लग गया भी नरेनू मंत दी नीत ठीक नहीं उनने बदमाश अंदर रखे ने गुर्दवारे अंदर उनने टोके रखे ने उनने ओथे गोलिगा रखे ने बदूका ने ते ओ इना सिखा दे ओ ते चला के इना नू शीद कर दवेगा उनने दो सिखा नू पे जया पाई वरियाम सिंग ते पाई दलीब सिंग नू दो माँ सिखा नू चिठी दिती पांच सिंगा दे ओ दे ते साइन ते एना दोमा सिखाने जिम्मेवारी लई खालसा जी असी पाई लश्मन सिंग तारो वाली दे जथे नू ननकाना साब नहीं जान दावांगे ए जदों आए लश्मन सिंग तारो वाली नू मिले ते ओद्रों पाई लश्मन सिंग कहन लगा कि दा दलीब सिंग जी गुरू का खालसा रुकेगा नहीं कहने लगे जी पंथ दा हुकम है ते अगले पासियों जवाब आया असी गुरू गरंथ साब दे चरनाच अरदास कर चुके हैं एस करके सेख अरदास करके कदे भी पिछे नी मुड़दा आज पाई लशमन सिंग तारोवाली पहुँच गया ननकाना साब गुरू की साध संगत ताबया दे बैठके आसा दी वारदा पाठ रंब कीता ओथे कीर्टन वया नरेणू मंतनू पता लगा अंदरों गोलिगा चलाइगा गईआ ओथे शिखाँ दी वाड़ टोक शुरू होई और एथों ताक पे आज डी चर्न गंगा जी दे विच्चों आपाँ पैर तो के अंदर आउने एक चर्न गंगा भी खून दे नाल लव लुआन होगी आज दा देन सी इकी फरवरी उन्नी सो इकी पर सेख शात मही रहे के शाधता दा जाम पींदे रहे एक इनसान साथी कौम दे अंदर एक सिख होया पाई नरैन सिंग उन्ने कताब लिखी जी ननकाना साब दे साके थे क्योंके उन गुर्दवारे दा मनेजर सी उस वेले 10 साल ननकाना साब दा मनेजर रहे है ओ केंदा मैं चश्म दीद गवाँ वाँ जेडे सेख दे उते गोली चाल दी सी ओ अलमारी दे अगे जाके शीद उन्दा सी क्यों ओस अलमारी चो शोटा जा बच्चा दरबारा सिक बंद सी ते सेख चांदे सी असी पावें शीद हो जाईए पर साधी कौम दा ये वार्स बचना चाईदा बच्चा बच्चना चाईदा जदो इना जालमाने गोलिगा मारिगा आज दे देन गुरू गरंथ सावदी बीड चार सो पंदरा तो लेके शे सो पची अंग तक एस गुरू गरंथ सावदी बीड वेचवी इना लोका ने गोलिगा मारिगा ताबिया बैठे सिंगा नो शीद कीता गया ते उना लोका ने वेखिया अलमारी दे अंदर की अलमारी खोली जिछे जाके सिंग शीद हो रहे ने जदो खोलिगा वेखिया अंदर बच्चा है ओस बचेनों मी बालदी ओई पठीच सेट के शीद कीता गुरू की साथ संगत एड़ा वड़ा नुकसान पी दोसो सिंगा ने शाधत दा जाम प्रापत करके ननकाना साब दी मर्यादा नो मुड़ बहाल करवाया जदों सिंगा नो पता लगदा जी दो सिंग जिनना जिम्मेवारी लई सी पंथ दे कोलों के असी लश्मन सिंग नू अगे नी वदन दवांगे ए बैठेने ननकाना साब दे कोल एक कार खाना सी सरदार हुकम सिंग दा जदों इनना दे कन्नाच गोली दी अवाज पई ते पाई दलीप सिंग वरियाम सिंग नू कैन लगगा कहिंदा पाई साब जिम्मेवारी आपां लई आए जे आपां बच गे ते लश्मन सिंग नी शीद होगे कौम तान ने मारेगी के वेखो इनना जिम्मेवारी लई सी के असी नई जान दवांगे जथे नू आज ना कौम दा नकसान करा दिता ते आप चंगे पले बैठेने वेख्यो साथे बुजुर्ग अकालिया दा जीवन दोवे प्रा किंदे फिर की करना चाहिए कहिंदा सामने गोलिगा चल दिगा पहिया ने करना की है जे आपने उत्तों एस बलेम नू लोणा चोने या ते चलो आपने प्रावा नाल ननकाना साब दी तरती ते आपावी जूज के शहादत दा जाम प्राप्त कर जाएगे मैं कई वार सोच दां सेख ते आज भी ने सेख ओदों मी सी आज वालेया कहिंगा ने किया के जिदन शिरी और मंदर साब टेंक तोपा चलनगे साथे इन शातियां दे उत्तों दी लंग के टेंक जानगे पर साथ जाने हूं ओहोई लीडर्शेप बावा खड़ियां करके बार आई ते कई जीवन वाले सेख ओस तरती ते शीद होए पर पहला लीडर्शेप पेदना दी नहीं उनना दा इखलाग बड़ा उच्छा सी एवे नहीं पाई कान सिंग नाबा जी ने लिखेया किसे ने उनना नो पुछिया किंदे अकाली किंदे ने ते पाई कान सिंग नाबा दे सामने ननकाना साभ दा मोर चाया गांग सर जैतों दा मोर चाया के के में कॉम तुरी जारै है गांग सर जैतों गुरदवरे वाल नो जेड़ा सिंः अग्वाई कर दा सी न उ दे अथवेद एक केसरी निशान साब उन दा सी ते जदों अंग्रे जग्यों गोलिगा मार दे सी जदे आथ वेच निशान साथ सी जदों डिगन लगदा सी ते मगरों पाज़ के दुझ्जा से ख निशान सा भड़ लिंदा सी के मेरी कौम दा निशान नी डिगना चाहिदा एस जथे वेच एक बीबी सी जीदा ना इतियास वेच माता पर सिंग और करके आया इन्हे कुछड निकाजा बचा चुकिया एवी जथे ची शामल ते जदों इन्हें वेखिया के जेडा सिंग जथे दे मूरे लगगाए ओधी शाती ची गोली वाजगी ते वो सिंग तरती ते डिगया जदों निशान साब डिगन लगगा एस पहन ने चट अपने सज्जे आथ दे नाल निशान साब भड़ लिया ओधरों गोली आई एस पहन दे कुछड चुके बच्चे दे सेरवेच गोली वाज़ी हुन पहन वेख दी एक पासे निशान साब एक पासे मेरा एक कोखतों जाया बच्चा मैं किन्नू रखा थे किन्नू शड़ा साच जाने हो आपने देल दे टुकडे बच्चे नू तरती ते सिटके दुवा हथाना कोट के निशान साब भड़ लिया केंगी पुत्तर जान दाते जावे मेरी कौम दा निशान साब था लेनी डिगना चाहिए दा एसी साठी एसी उन्हा लोकां दा किरदार जदों कान सिंग नबा जी ने ए इतियास पड़िया उन्हा ने फिर लिखिया अकाली दी परभाशानू ओ केंदे कमल जीं माया जल विच है अलेब सदा सब दा सनेही चाल सब तो नराली है करके कमाई खावे मंगना हराम जाने पाने विच बिपतानू मने खुशहाली है सवार्थ तो बिणा गुर्दवार यांदा चुंकी दार तरमदे जंगले चड़े मोख लाली है पूजे ना अकाल बेन किसे देवी देवते को सिख दशमेश दा सो कही ये अकाली है ये उनना ने प्रबाशा देती बस मैं एक बेंती करके फिर फते बलावांगा अपां अरदास विच पढ़ देया न के जिनना ने खोपरिया लुआई या साच जाने हो निकले और गुरू की साथ संगत मैं बेंती करां करतार सिंग चबर अंग्रेज सरकार नो कें लगा केंदा शाथ मही रहके शीदिगा देतिगाने पर उन शाथ मही नी रहांगे नहीं ते लियाओ बाबे नानक दे गुर्दवारे दा प्रबांद साथे हाथ ते चाबिगा राख देओ अंग्रेज केंदे काल तक दे दे आंगे सिंग कैन लगे जे तुसी काओ एक कैंटा एक कैंटा वी दूर है ओदा कार्ण एह है तुसी गोलिगा चलाओगे असी दोसो दोसो दा जथा ग्यारा जथे सी बाईसो सिंग गया ननकाना साब शीदिया तो बाद ते पाई करतार सिंग चबर कैं लगे केंटे दोसो दोसो दा जथा बना के तो आडिगा गोलिगा वालनू मुह करके पजांगे शीद ओनगे दो ओनगे चार ओनगे दस ओनगे साडे चू एक भी बाच गया ते तो आडे ही पुल्स वालें दी शिटेन भड के असी तो आनो मार दमांगे गुरू की साथ संगत ओनगे पर एदन युंदा रिया उन्हा लोका ने अंग्रेज सरकार ने चोक के आज दे देन गुरू की साथ संगत जदो ओठे सिंग शिरीदो ओए एना शिरीदिगा तो बाद फिर तेई भरवरी नो चाबिगा पाव के गुरू नानक सहीव दे कारदा परवंद सरदार करतार सिंग दे चबर दे हाथ वेच देता जदो खोपड़िगा एक था राख के सिंगा दा ससकार हों लगा न ते चबर साब कें लगे एक दिन ससकार डिले कर दे हो कहिंदे जी डिले क्यों कीता जावे ते कहिंदे आपा अरदास वेच पड़ देयां जिनना ने खोपरिगा लवाई गयां कि ते दुनिया दा कोई ऐ हो जया मनोख ओ एना कैदावे पी सतारवी ठारवी सदीदा ते आस किन्ने वेखे आए आज समा बने आए साड़े सामने खोपरिगा पईयां ने कटो काट तर्क करनवाले बंदियां नू एक दिन दे दिये जे किसे नू साड़े तरम दे उते साड़े त्यास ते शकोवे ओ ननकाना साब आके खोपरिगा दे टेर वेख सकता है के केवे गुर्दवारें दी खातर साड़े बजुर्गा ने शादत दा जाम पराबत कीता एदना ही होया जी एक देन खोपरिगा पईया रहिया ते अगले दिन अंतम संसकार होया गुरू की साड़ संगत तेही फरवरी सन 1921 और साड़ी कौम दे ओ भजुर्ग ऐ हो जे मान पूरने पाके गए के रहिंदी दुनिया तक गुरू करा दे अंदरों जड़ी आवाज आउँदी है राज करेगा खाल सा आकी रहे न कोई गुरू की साड़ संगत एना बचना ते पैरा दिन दिया होया गुर्ता मादी इज्जित आबरू दी खातर आज दे दिन साड़े हो कौमी परवाने शीद होये साका बड़ा लंबीरा है एदे चे कटनावा बढ़िया जबरदस्त ने पर समा मेरा समापत है एस करके मैं अगानी जाना चौनदा दो चार मैं टुते भी होगे ने मैं पाई साब दे जथे पासों हाथ जोड़के खिमा में बांग दा परबंदक वीरा दा बहुत बहुत तनवाद जिना ने गुरु की संगत ने बड़े प्यार सतकार नल बैठके आज दे देन दा इतियास सर्वन कीता है कोशिश करांगा कालनू जड़े दो दिवान ने एदे वेच गुरु कार देंगा होर एदा देंगा कुछ आहो जिए साखिया आई हो जा इतियास गुरू की बाणी तो अड़ेनल सांजी कर सकां के साड़ा ए जड़ा समाग में एक कीता होयावी सफला हो जावे पोल चुक दी खिमा तो अड़ा सारें दातनवाद ग्यानी सर्ब जी सेंग जी उना दातनवाद जिना ने आप संगतां दे दर्शंद दारे करवाए ने क्योंके मैं बीती तेन तरीक नो मंजी साब कथा कीती सी तो थोड़े दिन बाद ही मिनू पाईज साब कैन लगे पी आ कानी वापर गी है मैं कै जी मेरा प्रोग्राम है कि ते बार कैन लगे तुसी उथे जाना है ब्रिज राज नगर ते मैं तो अड़े दिड़ा प्रोग्राम एदा कोई होर पर बंद कर देंगा सो मेरी जगा ते उनना ने कोई होर सिंग पेज के ते मिनू तो अड़े दर्शन कराए ने काल दे दो दुवान बाकी ने एदने वद चड़के शमूलियत करे ओ आपां गुरू का तियास प्यार नल बैठके सर्वन करांगे सारी संगत दा कोटन कोट तनवाद पोल चोकदी खिमा गज के फते बलाओ जी वाई गुरू जी का खालसा वाई गुरू जी की फते